वाईगुर्जी का खालसा वाईगुर्जी की फते गुर्मत एलिमेंटरी कोर्स पुस्तक पहली जीवन विकास शक्षियत विकास व्यक्ति दी शक्षियत दा उसते आले द्वाले ते बहुत परबाब पैददा है अते जेहो जेही व्यक्ति दी सक्षियत हुँंदी है, उहो ज्याही ओ आपडा आला दौला सिर्जदा है इसले ए आम बिकषण विच आंदा है के चंगी सक्षियत वाले व्यक्ति आपडे कारपरवार अते स्माज नूँ नमी दिशा परदान कर दे हन इसे तरह उना व्यक्तियां दावी आपने समाज उत्ते असर पैंदा है जो माडे ख्याल सिर्जदे हन हार एक माप्योदी आ सुन्दी है के साड़ा बच्चा चंगे गुणादा तारनी होवे अते नेक कमाई करे समाज विच उत्ते चंगे गुणादी पैश्चान होवे आदी इस काम विच ओई व्यक्ति काम्या भुंदिहन जो सरीरक आते मानसिक तोरते तंद्रोस थोण ए आम तोरते क्या ज़द्दा है के एक निरोय स्रीर विच ही एक निरोय मन्दा विकास हुन्दा है सरीरक तोरते तंद्रोस थोण लइ व्यक्ति स्वेरे जल्दी उठे, खुद्रत दी कोध विच जाए आते शुध हावा घ्रैन करे शुध हावा व्यक्ति नूँ चुस्त द्रोस्त करण विच सहायता कर दी है शुद्ध हवाराई कुदर्ती गुण व्यक्ती दे स्रीर विच परवेश कार जान्दे हन जो के व्यक्ती नू कई तरादिया विमारिया तो भचान्दे हन कुदर्त दे नेडे रैणनल व्यक्ती नू आलस नहीं आन्दा जो के कई तरादिया स्रीरक विमारियां दा कारण बंड़ता है सारा दिन व्यक्ति उना कमावल रुचे ठ्रैंड दी कोशिश करे जिना कमाविच स्रीर किसे न किसे तरह हरकत विच आवे स्रीरक तोरते तन्दरोस्त ठ्रैंड लई पोष्टिक अहार ज़रूरी है व्यक्ति उना ही पोजन खावे जिनना स्रीरक विकासले ज़रूरी होवे लोड तो वद पोजन खाण नाल स्रीर वी बमारियां नाल ग्रस्थ हो जान्दा है अते ज्यादा पुखे रेना वी सेतले ठीक नहीं पोजन केवल ओखाच रिया करना चारीदा है जो के स्रीर विच सारे पोष्टिक तत्ता नूँ पूरा करनवाला होवे कस्तृत व्यक्ति दे जीवन्दा इक अटूट अंग बननी चाईदी है कस्तृत केवल उस्सेत्रादी ही करनी चाईदी है जो स्रीर दे सारे अंगा नू चुस्त दुरुस्त करन विच सहाइक होवे कस्रत काम दे हिसाब नाल होनी चाहिदी है जिमें हलका काम काम करन वाले व्यक्ति केवल ओ कस्रता करन जिनाराई सारे स्रीर दे अंग हरकत विच रैन पारे काम करन वाले व्यक्ति नूँ भी अपने काम दे हिसाब नाल ही कस्रत करने चाहिदी है ता जो स्रीर नों कुदर्ती तरीके नाल निरोग रख्या जा सके व्यक्ति अपने सारे दिन दे कम एक विशेश टाइम टेबल दे अनसार करे अते जो कम मिथे गए हन उना विश कुता ही ना करे व्यक्ति स्विरे उठके सेर करन जान दे होए जा कोई होर काम कर दे होए आपने सारे दिन दे कमा दे समय दी वंड कार सकता है जिनना समा इक कम ली रख्या गया है उस कम नू उनने ही समय विच पूरा करन दी कोशिश करे नई ता बाकी होर कमा विच्वी विगन पैंड दी समभावना हो सकती है व्यक्ति नू आपने आले द्वाले अते दुनिया बारे हर तरह दी जान कारी रखनी चाहिदी है ता जो उस दे मानसिक अते बोदिक विकास ले लाहवन्त रहे रोज आपने समय विच्चो कुछ समा कड के अख़बार या होर कोई अजिया रसाला जुरूर पड़े जिस तो उसनों आपने समाज विच वापर यह कटनावा बारे जान कारी मिल सके एना ही नहीं रोजाना अख़बार पड़नल व्यक्ति आपने आले द्वाले प्रती चेतन होके कम कर सकदा है आते समाज विच पाए जान दे पुलेख्यां तो सुचेत हो सकदा है व्यक्ति दा सुभा उस दी शक्षियत विच एहम पुमिका निवान्दा है व्यक्ति दी गालबात ते होर तोर तरीक्यां तो उस दे सुभा दा पता लगदा है इसलई जे हो जिया क्रियामा व्यक्ति करदा है उससे तरह दा उसनू जुआब भी मिलदा है एक व्यक्ति दूजे व्यक्ति प्रती जिस तरह दा विहार करदा है उससे तरह दे विहार दा उसनों सामना करना पैन्दा है इस तरह जे कर व्यक्ति किसे दूजे व्यक्ति नो वार वार माला कैन्दा है ता देखन वाला व्यक्ति उस व्यक्ति प्रती उसे तरह नितार न पैदा करलन्दा है कि इस व्यक्ति दा सुवाही दूजे प्रती वैर विरोध अते इर्खा रखन वाला है एक व्यक्ति द्वारा कई होई अजयी गल समा पाके समाज विच फैल जान दी है अते नुकसान दाइक साबत हुन दी है इसलई व्यक्ति नु समाज विच रेंदे होए अजया सुवाव बढ़ाना चाईदा है जिस नाल दुज्या दा नुकसान ना होए व्यक्ति दे सुवादा मुढ कारविच्चो ही बजदा है पर उस विच प्रिवर्तन स्कूल अते आले द्वाले दे परवाव सदका ही आ सकदा है जे हो जिया व्यक्ति दे माबाप दा सुभाव हुन्दा है उससे तरह दा प्रबाव बच्चा भी कबूल्दा है पर ए अंतिम नर्ना नहीं है क्योंकि बच्चे ने कार्तो बाहर अपने स्कूल आले द्वाले अते समाज विच्वी विचरना हुन्दा है समाज विच रहन दे हुए व्यक्तियां बारे ए अधियन कीता गया है कि कदे ओ अंतर मुखी बिर्तिनाल सबंदत हो जान दे हन जिस द्वारा ओ समाज तो अलग अते चुप तारन करन विच विश्वाश रखते हन अते कदे व्यक्ति बार मुखी बिर्तिनाल सबंदत हो के आपनी हर एक गल दुजय नल सांजी करनी लोज दे हन जदो किसे व्यक्ति अंदर एक धोमे विर्थियां एक समान हो जान, ता व्यक्ति कदे कोई गल छुपाण वीच विश्वाश रखता है अधे कदे कोई गल दसन वीच अजे ये विर्थि आम मनुखांदे जीवन दा हिस्सा हुनदी है इस बिर्थी तहत व्यक्ति जदो दूजे व्यक्तियां दे संपर्क पीच आन्दा है ता उस दी सक्षियत उजागर हुंदी है इसे व्यक्ति करके ही व्यक्ति दूजे प्रती आपनी राय परगट करदा है अते इसे करके ही ओ दुझे व्यक्ती बारे कदे हाँ पक्खी यानि की positive रुची रखदा है अते कदी ना पक्खी यानि की negative हुंदा है व्यक्तीनो आपनी सक्षियत दे विकास लई हमेशा हाँ पक्खी पोचदा सहारा लेड़ा चाहिदा है ताकि ओ किसे भी व्यक्ति नू मिलन वेले अथे कोई भी काम करन वेले निर उत्षाहित ना हुए अजया करदे समे उसनू हर एक व्यक्ति अथे कम विच्चो हाँ पक्खी पुमी का नजर आवेगी अथे उस दे कम प्रती रुची भी वदेगी हाँ पक्खी पुम्च वाले व्यक्ति हमेशा दूसरे प्रती उसारू सोच रख देहन अथे हर एक व्यक्ति नू समाज दा अटुट अंग समय देहन अथे नाली आपने नाल लेके चलन दी समरथा रख देहन पर इस दे नाल ही ना पक्खी पोंच वाले व्यक्ति हमेशा उदास ही अलसी अते अप्रा नुक्सान करन वाले साबित हुन्दे हन। इसलई हरो व्यक्ति चंगी सक्षियत दा मालिक बांड सकता है जो हाँ पक्खी पोंच रखता हुवे। नशे अजकल समाज दा अटोट अंग बन दे जा रहे हन। जिनादा समाज नू बहुत कातक नुक्सान हो रहे है। ए नशे व्यक्ति नू सरीरक अते मानसिक पद्दरुते खोखला कर दे जा रहे हन। इसलिए हर ओ व्यक्ति जड़ा समाज विच कोई विशेष स्थान हासल करना चांदा है ओ निश्चित रूप विच्छी नश्या तो दूर रहेंदा उपराला करे। अजोके समय विच समाज ने विज्ञानिक त्रक्की दिया सिख्रा नू चूया है अते जो व्यक्ति समाज विच उसारू योगदन पढ़ा चांदा है ओ नविया विज्ञानिक खोजा नू अपनावे अते नविया विज्ञानिक खोजा रही आपने जीवन दिया मुश्कल नू हल करन दी कोशिश करे नविया विज्यानिक खोजा ने सारे संसार नू एक पिंड़ दा रूप दे दिता है जिथे कोई विव्यक्ति अलग थलग नहीं रणा चांदा इसले समाज नू विकास दिया लिहां ते तोरन ले समय समय ते हो रहिया विज्यानिक खोजा तो किता गया है इना विच्चो हार इक पाकुत्थे आणवले पाठा विच संखेप वर्नन किता जाएगा तांके समुच्चा समाच इस बहमुले टंगांतो लहा लै सके कुछ वडमुलियां जीवन से दां पले बुरे जो आदमी वेखे विच जहान बुरा किसे नू ना कहे सो नर्वीर सुजान कहे बुरे नू जे बुरा वैरी तेरा होए कहे बुरे नू जे बुरा तरम अपना खोए नीज फलाना पुरक है कहे जो तेनू आण ओ बुरे आई आपड़ी करदा है एजान लोका दी निंदा करे सबना कोल जो जाए ओ जन विच जहान दे चुगली खोर कहाए जे कर तेनू पै गई निंद करन दी बान सची तेरी गलवी निंदा करे जहान प्रिंसिपल गंगा सिंग जी व्यक्ती दियां जिम्हेवारियां मनुख इक समाजिक प्रानी है अते समाज विच रेंदे हुए उसनों अनेका कम करने पैंदे हन इस सारे कम जेकर व्यक्ति जिमेवारी नल करदा है ता उसनों समाज विच सन्मान योगरुतमा हासल हुंदा है पर इस दे नाल ही जेकर वाप्णियां जिमेवारीयां प्रती कुताई करदा है ता समाज दी निंदा दा पातर भी बनदा है ए सारिया जिमेवरियां व्यक्ति इसे स्माज विच रेंदा होया सिखदा है अतेनी बांदा है गुरु सहबान ने व्यक्ति दा इस संसार विच आउन दा एक खास मनोरत मन्या है जिर्जे उनसार उसने इस जीवन विच प्रभूनाल प्रीत पांड़ी है पर जरूरी इस समझा गया है के प्रभूनाल प्रीत पांड़ा होया हर इक व्यक्ति आपनी स्माजिक जिमेवरी दी पालना वी पूरी तम देही नल करे पर हुण स्वाल एपैदा हुंदा है कि व्यक्ती ऐ जिमे वरी कि थो सिखदा है अते उना दा पालन कि में करदा है इस ज्वाब बेच ए क्या जा सकदा है कि व्यक्ती उत्बे उस दे परवार, स्कूल, समाज अते तार्मे का स्थान दा बहुत गेरा परबाव पेंदा है अते इत्थो ही व्यक्ति आपडियां जिमेवारियां प्रती इचे तन हुन्दा है इना परबाव शाली कारना दा इत्थे संखेप अधियन कीता जा रहा है नमबर एक परिवार व्यक्ति दे जनम तो ही उस्दे माबाप अते पैंद प्रा उस्दे जीवन दा हिस्सावन दे हन इस करके ए शक्षियतां व्यक्ति दे जीवन नों सब तो वाद परबावित कर दिया हन पर इना दे इलावा परवार दे होर रिष्थेदारां जिवे की दादा दादी नना ननी, चाचा चाची, मामा मामी, तया ताई, मासी मासर, आदी दा परबावी व्यक्ति दे जीवन उत्ते पैंदा है ए सारे परवारिक मेंबर मिलके व्यक्ति दे जीवन नों परबावित कर दे हन जे कर कारविच वड़े पैंड प्रा माता पिता दा कैणा मन दे हन ता आण वला बच्चा वी आपड़े आप माता पिता दा आग्या कार हो जान्दा है पर जदो बच्चा ही पहला हुए ता बच्चे नू उसे परवारिक मेंबर बहुत कुछ सिखान दे हन अते जो कुछ हो सिखान दे हन बच्चा चाट पाट ओगुण ग्रेंड कार लन्दा है क्योंकि बच्चे दा मन शुद अते पवित्तर हुन्दा है इसलई कारपरवार दे मेंबर दा ए फर्ज बंदा है क्यों बच्चे दे अंदर अजे गुणा दा विकास कीता जावे जो कि उस दे जीवन विकास वेच हिसा पाट लैसा हाई होन्द। बच्चे दा वी ए फर्ज बंदा है के ओ इना गुणा नू तारन करे अते इना दे अनुसार ही जीवन नू विक्सुत करे बच्चे दी पहली अते मुडली जिमेवरी ए है के ओ अपने माता पिता दा सतकार करे वड़े पैंड प्रावा नल मेल मिलाप विच रैंड दी आदत पावे शिकायत वाली बिर्ती नू उजागर ना होन देवे परवार विच हर आउंड जान वाली रिष्टेदार नल वी प्यार अते सतकार नल बुल ले अते ओ जो कुछ वी कैंड उना दी गाल दा बुरा मनाय बगैर उना विच्चो गुणान उतारन करे कैंड पाव के अजेया कोई काम ना करे जिस नल माता पिता दे सतकार अते वकार नू ठेस पुजदी होए एक उज एक जिमेवारियां व्यक्ति बजपन तो कारविच्चो ही सिखदा है अते उसनो इना जिमेवारियां दी पालना वी करनी चाई दी है नंबर दो स्कूल स्कूल एक अजेया स्थान है जित्थे व्यक्ति परवार तो दूर रहन दा है स्कूल विच बिताया जानवाला समावी व्यक्ति ली बौत महत्व फूरण है जिथे व्यक्ति परवार्तो दूर रहके सिखदा है स्कूल विच अजेया महोल हुँदा है जिथे मां पे ओवरगा प्यारता नहीं हुँदा पर फिर वी स्कूल दे अधियापक बच्चे दे जीवन नो परभावित कर दे हन स्कूल विच बच्चे लेई उस दे अधियापक आधर्ष बन दे हन एक ध्यापक द्वारा कई गई गल, बच्चे नूं इन्ना परभावत कर दी है के ओ कार्जा के वी आपड़े ध्यापक दी कई ओई गल दी प्रोरता कर दे हन। अते उसी अनसार काम करन लेए द्रिड़ता वी विखॉन दे हन। इसलई बच्चे दे जीवन वेच उस्दे स्कूल दी महत्व पुरन पुमिका है स्कूल वेच जित्थे द्यापक उस्दे जीवन अदर्श वन देहन उत्थे नाल पढ़न वाले विद्यार्थियां तो भी व्यक्ति दी सक्षियत परवावित होए बिना नहीं रह सकती स्कूल वेच जेकर विद्यार्थी दी संगत श्रार्थी बच्चया नाल है ता निश्चत रूप विच बच्चा अजये बच्चयां दी संगत तो परवाव कबूल लेगा इसलिए बच्चे दी स्कूल विच एजिमेवरी बन दी है कि ओ आपड़े अध्यापकांदा सतकार करे ओना दी हरगाल नुत्यान वाल सुने चंगियां आत्ता ग्रेंड करन वास्ते बच्चयां दी संगत विच रहे आते प्टाईवल वात तो वात त्यांदवे इस तो इलावा कार्तो सिद्धा स्कूल अते स्कूल तो कारवापिस आवे तांकि परवार वाले वी बच्चे दे इंतजार विच चिन्ता विच ना पैण जो बच्चा इना गलावल त्यान नहीं दिन्दा ओ माप्यों दी खोन पसीने दी कमाईनू अजाई गवार्या है अते इस तरह करके ओ आपणे माबाप दी नाल नाल आपणे आपनों भी तोखा दे रहे है नमबर तिन समाज कार अते स्कूल तो इलावा व्यक्ति उत्ते उस दे आले द्वाले गली मुहले अते दोस्ता मित्रा दा परभावी पैंदा है स्कूल तो वापिस कार आके या चुट्टी वाले दिन व्यक्ति दा संपर्क इना लोका नल हुन्दा है जो के व्यक्तिनों प्रभावित करन विच आपड़ा योगदन पांदे हन। जे हो जिया महोल गली महले अते आले द्वाले दी लोकांदा हुवेगा उससे तरादा ही प्रभाव व्यक्ति उपर पवेगा। जे कर महले विच राई चगड़ा अते गाली गलोच परदान है ता व्यक्ति वी ओ सारे गुण ग्रेंड कर सकदा है जो उसनों लड़न चगड़न विच सहाई हों। पर जे कर इसे उल्ट आले द्वाले दा महल सुखामा अते मिलवर्तन परया है ता व्यक्ति अजे महल तो परवावेथ होए भिना वी नहीं रह सकेगा। इसले व्यक्ति दी आप्रे स्माज परती ए जिमेवारी बन दी है कि ओ अजेया महल सिर्जन दी कोशिश करे जिस नाल आले द्वाले सुख शान्ती अते पाईचारा बनिया रहे। कदे वी कोई अजेयी गल ना कहे जिस नाल दूजे व्यक्ति दा दिल दुखे। दूजे पाईचारे नाल सबंदत व्यक्तिया नाल वी सद पामना वला विहार करे। महल्ले दे सारे वडेरिया नाल सदकार सैत गल करे अते छोटिया नूँवी प्यार नाल बुलावे। महल्ले दियां तियां पैणा प्रतिवी सदकार दी पामना रखे। समा कड़के, जिन्नावी हो सके, आपड़े अले द्वाले दे विकास लई, वाध चड़के, काम करे, अते सार्यानू प्रेम पाव अते बंदा सतकार देवे। नबर चार तरमस्थान तरमस्थान हर एक गली महले दा अटुट अंग बन गया है। जेस महले विच जेस तरमनाल सबंदत लोक वधेरे रहन दे हान, ओ उथे आपड़े तरमदा स्थान बढ़ालन दे हान। जिवें, जेस महले विच हिंदू तरमनाल सबंदत वधेरे लोक रहन दे हान, ता ओ सारे लोक मंदर बनालन दे हान। जिस मुहले विच वदेरे मुसल्मान रंदे होन, उते मस्जित होन विच आजंदी है। ऐसे तरहीं, जित्थे सिख वदेरे रंदे होन, उत्थोधी लोक गुर्द्वारा बढालन्दे हन। कैन दा पाव के हर एक महले विच तरमस्थान एक विशेश महत्तव रखदा है अते आम लोक वी लंगदे होए उसनों सतकार दिन देहाई हर एक विख्ति दा फ़रज है के ओ आपने तरमस्थान ते जरूर जावे अते उत्थे जाके सिख्या ग्रैण करें स्वाधन दे तोरते इस्तिमाल करन्दा अदेश है अते व्यक्ति दा मुख उदेश परमात्मा दी प्राप्ती समझया गया है एस लई एक सिख दी जिम्मेवारी है कि ओ आपने तरम स्थानते जाके जित्थे आपने अध्यात्मक विकास लई सेध लए उत्थे नाल ही समाजि स्याने व्यक्तियां दी सलाले क्योंकि सेख थरम विच जीवन दिया सारियां के रयामा दी सेध गुर्भाणी विच्चों लैंड़ दा हुकम है गुर्दौरे जाके सतकार सेथ गुरुग्रन सहब जी अग्गे मथा टेकके गुर्भाणी कीरतन दा सतकार सेथ अननांद मान इस तो इलावा व्यक्ति दा इवी फर्ज है के समय समय ते गुर्धवारे विच लोड़ी इंदियां चीजां दी पूर्ती हित योगदान पावे या योगदान पारे सजणानू से योगदावे इस तरह व्यक्ति आपणियां समाजिक जिमेवारियां निभान दे हुए आपणे जीवन मनुरती प्राप्तिवाल वज सकता है इस तरह उप्रोतक विचार तो सपर्ष्ट है के व्यक्ति इस समाज़ दा अटुट आंग है अते उसने इसे समाज विच रेंदे हुए समाजिक अते अध्यात्मक विकास करना है जिवें तर्ती उत्ते डिग्या होया व्यक्ति तर्ती दा सहारा लेके ही खड़ा हो सकता है उससे तरह समाजिक नियमा दी पालना कर दे हुए जित्थे व्यक्ति समाज विच विशेश थान हासल कर दे हन उत्थे नाल ही आपणे या जिमेवारियां निभान दे हुए जीव मनुरत हासल कार सक देहन. इस दे नाल ही गुर्मत एलिमेंटरी कोर्स पुस्तक पहली दी स्मापती है जीम. वाईगुर जी का खल्सा, वाईगुर जी की फतेर.